अब देखते की मैप कैसे करते की मैप मैं पहले देखते साम अफ प्रड़क्ट वाले फार्म कार रिडाक्षण कैसे होता है। तो सम अफ प्रड़क मतलब हमें पता है कि मिन टर्म्स होता है तो इसमें सम अफ प्रड़क पाले फॉर्म को यूज करके कैनानिकल बुलन एक्स्प्रेशन उसी टर्म से बनता है जिनका आउटपुट वान होता है तो इसको तीन तरीके से रिप्रेजंट कर सकते हैं तू वेर A और B तो इसका 2 to the power N squares बनेंगे के मैप में तो 2 to the power N मतलब 2 square तो 4 squares in total होंगे when we are using 2 variables. Suppose for example देखते 2 variables का कैसे represent करते के मैं तो X और Y 2 variables है इसका left side में X और upper side में Y लिखते हैं तो इसका binary form में देखते हैं तो फिर binary में शुरू होता है 0 से और फिर 1 तो 0 since यह min terms है तो जो variable का value 0 होता है उसका compliment लेते हैं और जिसका value 1 होता है उसको as it is लेते हैं तो left side since X का है तो 0 X dash होगा 1 का X होगा अपर side में Y का है तो 0 Y dash होगा 1 Y होगा तो इसको map कैसे करते हैं actually पहले left को देखते हैं फिर upper side को देखते हैं तो X dash Y dash पहला box होगा sorry यह इसका numbering कैसे होता है 0 1 2 3 तो इसका mapping कैसे करते हैं X dash Y dash पहला column होगा फिर X dash left को देखते हैं फिर इस line में चलेंगे तो फिर Y पहला पहला row पहला column पहला row second column फिर second row first column second row second column तो X dash Y dash X dash Y X Y dash और X Y ऐसे two variables में ऐसे represent करते हैं अब देखते हैं कि three variables में कैसे करते हैं तो three variables जब लेते हैं तो left side में one variable रहेगा और upper side में two variables रहेंगे साथ में तो X का जब रहेगा as it is है क्योंकि एक ही variable है तो 0 और 1 होगा तो X dash X होगा यहां पर since two variables है तो उसका अलग form होगा binary code इस तरीके से होगा two variables है तो पहले 00, फिर 01, 11 और 10 इन orders को कहते है gray code तो इसको इसी तरीके से लिया चाते है जब k map यूज करते है three variables में मतलब three variables जब होता है two variables जब साथ में रहते हैं तो इस तरीके से लिया चाते है तो two variables है तो 00, 01, 11 और 10 जिरो तो 0 का जिसका होता है तो उसका complement लेते हैं जिसका one होता है उसको azidus लेते हैं तो इसको इस तरीके से represent करेंगे तो इसको जब map करेंगे तो x dash y dash z dash x dash y dash z x dash फिर y z x dash y z dash इसी तरीके से second row first column, second row second column, second row third column और second row fourth column तो since इसमें देखे हम लोगने की 0, 1, 2, 3 इसमें चारी boxes है तो इस तरीके से numbering करेंगे लेकिन इसमें चार से ज्यादा है तो 0, 1, 3, or 2 इसमें numbering का order different हो जाता है 0, 1, 3, 2 हमेशे 0 से ही शुरू होता है और एक number less होता है suppose for example अभी इसमें 8 boxes है तो 7 तकी numbers अगो since 0 से शुरू हो रहा है तो 0, 1, 3, 2 अगले रहो में देखा जाए तो 4, 5, 7, 6 होता है इसका numbering अब देखते हैं 4 variables में कैसे करते हैं suppose for example लेरे P, Q और RS तो P, Q पहले left side में लेंगे और RS अपर वाले side में लेंगे तो P, Q का जब देखेंगे इसमें 2 variables साथ में हैं पहले जैसे मैंने बताई थी जब 2 variables रहता है तो 00, 01, 11 और 10 वारे orders लेते हैं क्योंकि ये by default ऐसी रहता है तो जब 00 रहता है P, Q, 01, P, Q, 11 रहता है तो P, Q, 10 रहता है तो P, Q' ऐसी similarly for RS रहता है आपर side में ये इसमें चार variables यूज हो रहे तो according to 2 to the power N वाले formula के सबसे इसमें 2 to the power 4 तो 16 squares होंगे in total लेकिन numbering जब होंगा 0 से शुरूर आए तो 15 नंबर तक ही रहेंगा इसमें numbering ऐसा रहता है 0, 1, 3, 2, 4, 5, 7, 6 उसके अगले row में जो देखा जाए तो 8, 9 नहीं होता है उसके बाद 8, 9 जो होता है वो last में होता है 8, 9, 11, 10 उसके बाद फिर second last row में रहता है 12, 13, 15, 14